सो हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टाटा म्यूचुअल फंड हाउस के द्वारा लॉन्च किए गए एक नए Mutual fund NFO के बारे में, ठीक है। जो म्यूचुअल फंड टाटा ने लॉन्च किया है वो एक इंडेक्स कैटेगरीज का म्यूचुअल फंड है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको उस इंडेक्स के बारे में सारी जानकारी दूंगा कि इसके अंदर में हम अपने पैसे को इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ये फंड हमारे पैसे को किन-किन जगहों पे इन्वेस्टमेंट करेगा, कितने पैसे से हम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हैं। तो फंड के बारे में मैं आपको ए टू जेड सभी जानकारी देने वाला हूँ। आप बस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखिएगा। वीडियो में आप नए हैं तो हमारे इस चैनल को Waris dua Finance को सब्सक्राइब कीजिए फाइनेंस से जुड़ी सभी वीडियोस को देखने के लिए। चलिए बिना देर किए हुए आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप फंड के नाम को जानिए कि हम किस फंड के बारे में बात करने वाले हैं। फंड का नाम हमें देखने को मिलता है Tata Nifty financial service index fund, ठीक है। तो ये हमें NFO का जो है वो नाम देखने को मिलता है। म्यूचुअल फंड ही है, लेकिन किस कैटेगरीज का है ये, ये इंडेक्स कैटेगरीज का म्यूचुअल फंड है, ठीक है। तो फंड का नाम आपके सामने है Tata Nifty financial service index fund. अब हम ये देखते हैं कि ये फंड के अंदर में हम पैसे को इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमारा पैसा किन किन जगहों पे इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, ठीक है। सभी चीज मैं आपको समझाता हूँ। तो पहले तो ये टाटा है, ठीक है। तो टाटा का मतलब ये हो गया कि ये एक फंड हाउस है, यानी कि एक एएमसी कंपनी है जो कि इस फंड को मैनेज कर रही है। उसके बाद हमें देखने को मिलता है निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस। इसका मतलब आप जानिए, आपको क्लियर हो जाएगा कि हमारा पैसा कहाँ जाएगा। यहाँ पे हमने साफ सुथरा यहाँ पे लिख दिया है कि हमारे पैसे को कहाँ कहाँ इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। देखिए फाइनेंशियल सर्विस जो है, जो निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस है, इसको हाल ही में लॉन्च किया गया है, लेकिन ये पहले किसी और रूप में हमें देखने को मिलता है। अगर आप म्यूचुअल फंड की बात हटा करके अगर आप स्टॉक मार्केट में अपने पैसे को इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप फिन निफ्टी के बारे में जानते होंगे। निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस का मतलब ही होता है फिन निफ्टी, ठीक है। दोनों एक ही चीज है। ये अगर आप स्टॉक्स के अंदर में पैसे को इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप फिन निफ्टी में अपने पैसे को इन्वेस्टमेंट करेंगे, लेकिन म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना है तो आपको फाइनेंशियल सर्विस के अंदर में पैसे इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो जो भी पैसा हम इन्वेस्टमेंट करेंगे वो सारा का सारा पैसा हमारा फिन निफ्टी के अंदर में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। अब इसके अंदर में आपको 20 कंपनी देखने को मिलती है। मैंने यहाँ पे क्लियर लिख दिया है 20 स्टॉक्स, ठीक है। यानी कि फिन निफ्टी जो है वो अपने पैसे को 20 ऐसी ऐसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करती है जो कि बैंक से जुड़ी हुई है, ठीक है, जो कि एक बैंकिंग सेक्टर का है। फिर उसके बाद है एनबीएफसी, ठीक, उसके बाद है हाउसिंग फाइनेंस, यानी कि जो घरों के ऊपर जो लोन वगैरह दिया करते, जो फाइनेंस का काम किया करते वहां पे। फिर हो गया इंश्योरेंस कंपनी, यानी कि अगर इस फंड में आप अपने पैसे को इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपका सारा का सारा पैसा जो है अधिकतर वो कहाँ जाएगा, फाइनेंशियल सर्विस, यानी कि जो हमें फाइनेंस से जुड़ी हुई कोई सेवा प्रदान करती है। जैसे कि कोई हो गया यहाँ पे बैंक है तो हमें लोन देती हूँ, क्या हमें एक फाइनेंशियल कैटेगरी का हो गया।
एनबीएफसी हो गया, हाउसिंग फाइनेंस हो गया, इंश्योरेंस हो गया, सब क्या हो गया, फाइनेंशियल कैटेगरीज का है। तो ऐसी ऐसी जगहों पे आपके पैसे को इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज आप क्लियर करके चलिएगा। लेकिन म्यूचुअल फंड में हमारे पैसे को थोड़ा सा डाइवर्सिफाई किया जाता है। एक तो पर्सनल सेक्टर के अंदर में जा रहा है, पर्सनल चीज के ऊपर, जैसे फाइनेंशियल सर्विस है तो जाहिर है, लेकिन इसके अलावा और भी हमारे पैसे को अलग-अलग जगहों पे इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। तो आप पहले अब उसको समझिए, ठीक है। तो उसको हम देखेंगे यहाँ पे होल्डिंग्स के अंदर में, ठीक है। अगर आप हमारी वीडियोस को लगातार देखते हैं तो होल्डिंग्स हम किसको कहते हैं आपको पता होगा। होल्डिंग्स मतलब कि उस फंड के अंदर में क्या-क्या एसेट्स रहने वाले, हमारा पैसा किन-किन एसेट्स में जाएगा, ठीक है। तो 20 स्टॉक्स यानी कि fin Nifty, fin Nifty, fin Nifty के अंदर में जो हमारे पैसे को इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, मान लीजिए कि हम 100 रुपए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसका कितना परसेंटेज पैसा फिन निफ्टी के अंदर में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, तो कम से कम 95% जो हमारा पैसा रहेगा वो फिन निफ्टी के अंदर में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, ठीक है, कम से कम। और ज्यादा की बात करें तो यहाँ पे 100% तक की संभावना है कि हमारे पैसे को फिन निफ्टी के अंदर में ही इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, ठीक है। अब इसके अलावा जो हमें एसेट्स देखने को मिलता है वो हमें देखने को मिलता है डेप्ट, ठीक। डेप्ट यानी कि जो कंपनी लोगों को लोन दिया करती है, कोई बॉन्ड हो गया, ऐसी कंपनी, ठीक है। डेप्ट एंड मनी मार्केट, ठीक है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, एमएम का मतलब मनी मार्केट, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपके पैसे को इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। यहाँ पे जो पैसा इन्वेस्टमेंट किया जाएगा वो है 0% से लेकर के 5% तक, बहुत ही कम एलोकेशन, बहुत ही कम होल्डिंग्स जो है वो डेट के अंदर में रखा गया है, लेकिन पैसा यहाँ पे आपका जाएगा, ठीक है। देखिए म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करने का फायदा ये होता है, अगर आप स्टॉक्स की बात करते हैं तो फिन निफ्टी में आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, लेकिन फिन निफ्टी का आज के वक्त में जो प्राइस हमको देखने को मिलता है वो है इक्कीस हजार रुपए के आसपास। तो आप फिन निफ्टी के अंदर में तभी अपने पैसे को इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे जब आपके पास इक्कीस हजार रुपया होंगे। अगर आपके पास इक्कीस हजार रुपए से कम होगा तो आप इसके अंदर में इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एक स्टॉक्स की कीमत यहाँ पे इक्कीस हजार रुपए से ज्यादा है, ठीक है। तो म्यूचुअल फंड में ना आप यहाँ पे सौ रुपए से पैसे इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे। चलिए पैसे की बात आ गई तो हम बात करते हैं कि इस फंड के अंदर में हम कितने कितने पैसे से इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट कितने टाइप्स के होते हैं? दो टाइप्स के, ठीक है। पहला है एसआईपी। तो एसआईपी के लिए हमारे पास मिनिमम अमाउंट जो है वो क्या होना चाहिए कि हम एसआईपी कर सकते हैं। फिर दूसरा ऑप्शन हमें देखने को मिलता है वो है लमसम। लमसम यानी कि जो पैसा हम एक बार इन्वेस्टमेंट करते हैं, जिसको हम वन टाइम इन्वेस्टमेंट कहते हैं, उसी को हम लमसम कहते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे मिनिमम अमाउंट कितना देना पड़ेगा। देखिए एसआईपी जो होती है वो एक हर महीने के लिए इन्वेस्टमेंट होती है कि हम हर महीने सेम डेट को पैसे डालते जाएंगे। तो यहाँ पे कम से कम आपके पास जो है वो सौ रुपए होने चाहिए महीने के, तब आप इस फंड के अंदर में इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे, ठीक है। लेकिन वही लमसम की बात करें तो सौ रुपए यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे थोड़ा सा ज्यादा है। यहाँ पे अगर आपको लमसम करना है तो आपको पांच हजार रुपए इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। कम से कम जो अमाउंट यहाँ पे रखा गया है वो है पांच हजार रुपए की। आपके पास पांच हजार रुपए रहेंगे तभी आप पैसे को इन्वेस्टमेंट यहाँ पे कर पाएंगे, ठीक है। चलिए सारी चीज मैंने आपको यहाँ पे बता दी है। अब हम देखते हैं कि इसके यूनिट्स की क्या प्राइस है, जिसको हम एनएवी बोलते हैं, नेट एसेट वैल्यू, ठीक है।
एनएवी नेट एसेट वैल्यू की प्राइस हमें यहाँ पे क्या देखने को मिलती है, वो मात्र हमें यहाँ पे दस रुपए देखने को मिलती है। यानी कि दस रुपए में आपको एक नेट एसेट वैल्यू मिल जाएगी, यानी कि एक यूनिट्स की कीमत यहाँ पे हमें दस रुपए देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये सभी हो गई फंड्स की बात। अब हम बात करते हैं कि इस फंड को जो कंपनी मैनेज कर रही है, जो फंड मैनेजर बैठे हुए हैं, वो फंड मैनेजर हमसे कितना चार्ज लेते हैं हमारे पैसे को मैनेज करने के लिए। तो यहाँ पे हमसे दो तरीके के चार्ज लिए जाते हैं, ठीक है। ऐसे चार्ज को एक एक करके गिना जाए तो वो अलग अलग तरीके के चार्ज हो जाते हैं, लेकिन हमें दो तरीके के चार्ज बताए जाते हैं, ठीक है। तो पहला है हमारा एक्सपेंस रेशियो, ठीक है। एक्सपेंस रेशियो मतलब कि फंड मैनेजर का चार्ज, ठीक है। और दूसरा है कि जब हम अपने पैसे को जो इन्वेस्टमेंट की है उसको हम विड्रॉवल करते हैं तब वो चार्ज लगता है, तो उसको हम बोलते हैं एग्जिट लोड, ठीक है। एग्जिट मतलब आपको समझ में आ रहा होगा कि हम बाहर निकल रहे हैं, ठीक है। तो जब हम बाहर निकलते हैं तब एक चार्ज लगता है और एक चार्ज जो है वो हमें हमेशा लगते रहता है। तो एक्सपेंस रेशियो जो है वो एनएफओ के अंदर में नहीं बताई जाती है, ठीक है, यानी कि एनएफओ में खाली रहती है। लेकिन मैं अपनी वीडियोस में आपको बताता हूं कि इतना के आसपास का आपको एक्सपेंस रेशियो लगेगा, ठीक है। एक्सपेंस रेशियो जो आपको यहाँ पे लगने वाले हैं वो है 0.30% के आसपास जो है वो आपका एक्सपेंस रेशियो रहने वाला है। इतना ही आपको सालाना जो मैनेज फंड को मैनेज करने के लिए, आपके पैसे को मैनेज करने के लिए जो चार्ज लगेगा वो 0.30% है, ठीक है। बात करें अगर हम एग्जिट लोड की कि हम पैसे डालते हैं कब हम निकालेंगे तो ये चार्ज हमें लगेगा और कब हम निकालेंगे तो चार्ज हमें नहीं लगेगा। तो यहाँ पे कंपनी जो फंड मैनेजर और एएमसी है वो बोलती है कि अगर आप अपने पैसे को 15 डेज, ठीक है, जब आप इन्वेस्टमेंट किए हैं तब से लेकर के 15 दिन के अंदर में ही आप अपने पैसे को निकाल लेते हैं तो इस सिचुएशन में हम आपसे 0.25% का एग्जिट लोड चार्ज लेंगे। कितने दिनों के अंदर में? 15 दिन के अंदर में पैसे निकालने पे, जब आप इन्वेस्टमेंट किए हैं उस दिन से 15 दिन में तो कितना? 0.25%। अगर आप 15 दिन के बाद पैसे को निकालेंगे तो आपको यहाँ पे कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो फंड के बारे में ये सभी जानकारी। अब आप जान लीजिए कि फंड को कब लॉन्च किया गया है, कब ये क्लोज हो जाएगा और कब आपको इसका अलॉटमेंट मिलेगा, ठीक है। तो चलिए सिंपली हम यहाँ पे लॉन्चिंग डेट को ही अब देख लेते हैं, ये लास्ट होने वाला है, ठीक है, लॉन्चिंग डेट। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि एक्सपायरी डेट यानी कि कब ये जो फंड है वो एक्सपायर हो जाएगा। फंड एक्सपायर नहीं होता है, एनएफओ का डेट जो है वो एक्सपायर हो जाता है। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि कब हमको इस फंड का अलॉटमेंट मिल जाएगा, ठीक है, यानी कि हमारे पोर्टफोलियो में ये सभी चीज जो है वो शो होने लगेगा। तो लॉन्चिंग की बात करें तो ये चीज जो है वो 8 अप्रैल, ठीक है, 8 अप्रैल 2024 को लॉन्च किया गया है। 2024 इसी साल में और इसी महीने में ये जो फंड है वो लॉन्च किया गया है। और इसकी अगर एक्सपायरी डेट की बात करें यानी कि कब तक एनएफओ रहने वाला है, तो वो डेट हमें देखने को मिलता है 22 अप्रैल, ठीक है, कि 22 अप्रैल तक का ही आपके पास टाइम है एनएफओ रहते हुए पैसा इन्वेस्टमेंट करने का, ठीक है, 22 अप्रैल 2024।
फिर अगर आप इस डेट के अंदर में जो भी पैसा इन्वेस्टमेंट कर देते हैं इस फंड के अंदर में, वो आपके पोर्टफोलियो के अंदर में 25 अप्रैल को, ठीक है, 25 अप्रैल को सारी चीज जो है वो सामने आ जाएगा कि देखिए हमने इतना पैसा इन्वेस्टमेंट किया है, इतने यूनिट्स आपको मिले हैं, इतना का प्रॉफिट हुआ है, इतना का लॉस हुआ है, जो भी चीज है वो 25 से लेकर के 26 अप्रैल तक आपके पोर्टफोलियो के अंदर में शो हो जाएगा। तो फंड के बारे में मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है। अभी आप देखेंगे तो इस कैटेगरीज का फाइनेंशियल सर्विस इंडेक्स फंड जो है, इस कैटेगरीज का आपको इंडेक्स फंड मार्केट में नहीं देखने को मिलेगा। वो इसलिए क्योंकि इस कैटेगरीज को 8 अप्रैल को ही लॉन्च किया गया, ठीक है, इसीलिए आपको ये चीज देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आपको इन सभी चीजों में इंटरेस्ट है, ठीक है, जैसे बैंकिंग सेक्टर हो गया, एनबीएफसी हो गया, हाउसिंग फाइनेंस, इंश्योरेंस हो गया, इन सभी में अगर आपको पैसे को इन्वेस्टमेंट करना है तो आप इस फंड के अंदर में पैसे को इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एनएफओ में थोड़ी रिस्क रहती है, वो आप समझ सकते हैं। बाकी दोस्तों ये वीडियो कोई रिकमेंडेशन वीडियोस नहीं है, ना ही कोई ये सजेशनल वीडियोस है कि आप अपने पैसे को इसके अंदर में इन्वेस्टमेंट करें। मेरा काम है कि फंड के बारे में आपको सारी जानकारी दे देना कि इस फंड के अंदर में क्या-क्या चीज हमें देखने को मिलती है। अगर आपको ये सभी चीज समझ में आ गई है तो आप अपने पैसे को इन्वेस्टमेंट कीजिए, अगर नहीं आई है तो फिर से आप वीडियो को देखिए या फिर और भी जगहों पर आप वीडियोस को देखिए, समझिए, फिर इन्वेस्टमेंट कीजिए, ठीक है। तो फिर मिलेंगे दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे और आप हमारे वीडियोस को इसी तरीके से देखते रहें।